आई गोन्हीं jewels हमने अपने याउड्स वीडियो में मेखनेज में ब्रेधिंगं के बारे में साथ कि कैसे ब्रेधिंगा होता है इसताह zwischen हमारे बॉडि में एर का ईंटेख अब ही हम लोग परएंगे से मैंकिनिजम ऑफ रेस्पिरेशन के बारे में कि रेस्पिरेशन क्या होता है तो फस्ट न पॉल रूठव बढ़ते हैं तो रेस्पिरेशन में हम लोग पात करेंगे सबसे पहला बात होता है एक्सक्षेंग आफ गैसेज पिप्टी विटलीज एंड बलाड नेसस्ट प्रास प्रास करेंगे घ्सचेंड एप गैसेज बीन एल्विल एन बलाड वैसस्ट हम लोग स्वेए पढ़ते हैं दुस्रा अम लोग बात करेंगे Transportation of Oxygen via Blood दूसरा हम लोग बात करेंगे Transportation of Oxygen via Blood तीसरा हम लोग बात करेंगे Exchange of Oxygen फ्राम ब्लड टू टिशू और लास्ली हम लोग बात करेंगे रिमुवल आफ सी यो टू गैस काव लगास इन चार बातों को हमें अपने स्टापिंग में पढ़ना है तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं जब एक्स्चेंज अब गैसे पढ़ेंगे और हमारा एक्मोसफेरिक प्रेशर यह मता होता है से अब लोग यहां से यह हमारा टोटल प्रेशर का हैं हम लोग यहां बात करेंगे कि इस ऑक्सिजन का 21 परसेंट पर्षेल परेशर कितना होगा इसका जो कि करीब करेंगे करने के पाद आता है वन वन हंडेट फिफ्टीन नाइन एम एम ओफ एच जी और जो कार्बन डियोकसाइड का पाद है इन ए अट्मस्फेरिक इस एटिज एटिज आट इस अराउंड जिरो पॉइंट 3 mm of Hg तो हमारा ऑक्सिजन का जो प्रेशर एट्मस्फेर में है वह होता है 159 mm of Hg और कार्बन डियोकसाइड का जो होता है वह होता है 0.3 mm of Hg अब हम लोग इसको बनाते हैं समझते हैं तो देखिए स्ट्रेंट सबसे पहले हम बात करते हैं अल्विलाई क्या हता है and li is the a structural and functional unit of lungs हमारे लंग का structure functional unit जो नख़ाता वो लंगश का halle लाई हो तह का total internal surface area हम बोले की करीब कई 70 20-meter square to 80-meter square के बीच में होता है जो हमारा एवरेश सर्फेस अरिया होता है यह दिया हम उसको बिच्छा दे बहार निकाल के तो मान लीजिए यह हमने अल Hamburg से बोले यह मेल मीशेक बोले तो मासमें से क्या है यह हमारा एक को अल्विलाई सेड़ार सैड और से अंदर मौजुद है अब हम बात करते हैं मोरा पार्शियल प्रेशर आफ ऑक्सीजन जो हम लोग यहां निकाले तो हम बात करते हैं कि हमारे अट्मस्फेर में जो पार्शियल प्रेशर आफ ऑक्सीजन का कितना है 159 mm और यहां प्रेशन के अंदर नो पार्शियल प्रेशर आफ ऑक्सीजन होता है स्टेशे वह वोटा है 105 mm हम देख तेе कि लंग्स का प्रेशन कम है और यहां प्रेशिय जाता है तो यहां प्रोसेस क्या होता है हम लोग सिंपल प्रोसेश बोलते हैं diffusion diffusion कि आता है इस प्रॉसस्ट अव मुववमें आफ solute particle that is either gas or either gas or solid from higher concentration to lower concentration जैसे हम बात करते हैं कि हमारे oxygen का concentrated atmosphere में 159 mm of Hg है और हमारे एल्वेलर साइकन दर 105 है और यहां प्रेशर जादा है यहां प्रेशर कम है तो air यानि oxygen क्या होगा बहार से अंदर की और मूफ करेगा हमारा oxygen से मूफ किया हम लोग जानते हैं कि blood हमारे हाट से pulmonary artery rise होता है रिकलता है जो कि हमारे राइट वेंट्रिकल से डी oxygenated blood लेके lungs में इंटर करता है क्योंकि हमारा बाट्री प्रमोनी आट्री मोटा होता है तो आट्री हमारे क्या होते हैं fine arteries में split कर जाते हैं और जो साइक होता है बहुत fine particle होते हैं तो बहुत fine substance होते हैं तो वहां तक जाने के लिए क्या होते हैं वह capillaries है है हमारे blood में पाया जाता है RBC red blood cell हमारा यह red blood cell है यह हमारा cash rate this is our red blood cell this is our red blood cell which is a biconcave dyslexe structure यह हमारा RBC है जो कि biconcave dyslexe structure है तो जब यह मूफ कर रहा है तो अभियस है कि हमारा जो RBC अभी क्या है इसमें यह हमारा RBC जो है इसमें क्या जा रहा है डिस इज डी ऑक्सिजनेटेट ब्लड यह कैसा ब्लड जा रहा है students it is our de oxygenated blood यह आवर डी ऑक्सिजनेटेट ब्लड है जो हमारे blood क्याइब कर रहा है तो हम लोग यहां देख सकते हैं कि हमारे इस आर वी सी में डी ऑक्सिजनेटेटर ब्लड इससे मूफ कर रहा है तो हमारे blood vessels के अंदर जो de oxygenated blood है यहां डी ऑक्सिटेटर ब्लड हम किसे बोलेंगे और सा ब्लड जिसमें काबन डायोक्स का परसेंटेज हाई हो उसे हम दी ऑक्सिनेटर ब्लड बोलते हैं तो हमारे ब्लड वेसल में यह जो डी ऑक्सिनेटर ब्लड मूफ करने हैं यहां पर हमारा पार्शल प्रेशर आफ सी यो टू जो हता है वो करीब करीब 55 करीब करें हमारे ब्लड 45 mm of Hg यानि पार्शल प्रेशर जो हमारे लंग्स ब्लड वेसल में डी ऑक्सिनेटर ब्लड का है वह 45 में फफेजी कार्बन डियोक्साइड का है और हमारे अल्विलाई में जो पार्शल प्रेशर आफ सी यो टू है दैट इस अरूंड 40 mm of Hg और हमारे एक्मस्फियर में जो पार्शल प्रेशर आफ सी यो टू होता है वह 0.3 mm of Hg यहां दे सकते हैं कि कार्बन डियोक्साइड का प्रेशर बाहर बहुत कम है और लंग्स में ज्यादा है तो हम लोग क्या बोलेंगे कार्बन डियोक्साइड इस्ता से बाहर चाहता है यानि यहा रभीच दूब्व कर रहा है भ्लाड विसार वो ख्या हो रहा है गतार से ऑक्सेड내ंशन का प्रोसेष हो रहा है और यह ऑक्सीजिघकंट निकल रहा है लोक आइस Legislative को सब्सक्रार निकल रहा है oxygenation का प्रोसेस हो रहा है और यह oxygenation हो रहा है तो क्या हो रहा है इससे हमारा CO2 बाहर निकल रहा है पार्शल प्रेश्ट से हमारा CO2 बाहर निकल रहा है और हमारा यह जो our blood vessels है इसके अंदर जो हमारा rbc अब यह क्या हो गया इस फुली oxygenated RBC तो हमारा RBC में इस तास oxygenated RBC आ गिया अब हम लोग बात करते हैं कि हमारा oxygenated blood RBC में आ गिया यानि अब हमारा इस oxygenated blood में जो partial pressure of oxygen होता है वो हो गया 995 mm of mercury हमारे यहां पर प्रेशर ज्यादा हो गया अब हमारा oxygen अंदर के ओड़ाया और CO2 हमने देखा कि oxygen in किया और CO2 बाहर एक्जिट किया तो CO2 बाहर निकल गया किस प्रोसेस है simple process of diffusion से अब यह blood vessels हमारे पूरे body में circulate करते हैं इस तरह से मालीजिए मैंने बनाया कि हमारे पूरे body में circulate हो रहा है और नीडी tissue और cell तक जा रहा है यह हमारा blood vessels circulate हो रहा है तो blood vessels में बात करते हैं तो यह पहला था हमारा जो हमने बात कि exchange of gases की तो यह हमने बात कि ही एक्स्चेंज औफ गैसेस की बिट्वीन अल्विलाई एंड ब्लड अब हम बात करेंगे यह हमारा पहला स्टेप था अब हम दूसरे स्टेप में बात करेंगे स्टुडेंस ट्रांसपोर्ट आफ ओटू ट्रांसपोर्ट आफ ओटू वाया ब्लड तो ब्लड मैं इसा क्या पाई जाता है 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 मोगलोबिन जो हमारा रेस्पारेट्री पेंगमेंट होता है यही आर्बीसी जो रेट बलड सामारा icarcell है यह हम अख्शीजिन के साथ क्या होता है इसमें पाया जाता है हीमोगलोबीन जिसे महीप ही इस भी फॉर जिसे हम बोलते है फॉर यह हीमोगलोबीन हमारे ओक्सिजिन से बाइन हुता है यह हेमोग्लोबिन हमारे एक ऑक्सीजन से बाइंड होता है और क्या क्या लाता है और क्या क्या लाता है और दैट इस नौन आज तर्कुलेट कर रहा है यह हमारे बॉडी में निरूप में साफलेट कर रहा है अब जब रात हम्में तीसरी टोपिक है एक्षेंज ऑफ ऑक्षिजिघन वाया ब्लड टुटिशू तो माली यह हमारा ट्लीजाय टीशू है यह हमारा क्या टिशू है च्छेल के सेल में अधर जहां हमारा आगे का प्रोसेस होना है तो हमने देखा कि हमारा जो ब्लड वैसल से जिसमें हम लोग क्या ले जा रहे हैं the oxygenated hemoglobin कर जा रहा है इसमें oxygen ज्यादा है अब उपने इस डिजाइट टिश्व के अंदर जो partial pressure of oxygen होगा टिश्व के अंदर वह करीब करीब कितना होता है पार्ष़एल पेंस चल्चा उट टिश्व के से अंदर हमारा है हम लोग बोलते हैं इस टिश्व में हमारा partial pressure of oxygen कितना होता है 90 mm of 90 mm of 90 mm of 90 और यहां 95 आप यहां higher concentration नहीं यहां lower concentration टीशू में तो क्या होगा यहां से oxygen यहां रिलीज होगा यहां से oxygen आंपट टीशू में रिलीज होगा अब टीशू या सेल की हम बात कए तो यहां पर हमारा सेलूलर respiration होता है अब हम लोग यहां क्या जानते हैं जब यहां सी अपना oxygenation देता गया तो अब्वियसी कि हमारे इसमें oxygen का कमी होने लगा आप हमारे हीमोगलोबीन में क्या है oxygen molecule कम है क्योंकि इसने क्या किया बहुत सारे oxygen को तो ट्रांसपոर्ट करके दे दिया तो हमारा यहां सबसे पहलागी क्या होता है झांँ सेल में पज स्थेंटश के सब्सक्राइब क्या बोलते हैं हम लोग सब्सक्राइब ने आ हो पासेचसा होगा और शेसे हम बोलते हैं कि पाईरूवेड बनेगा और यही पाईरूवेड कहां बनता है जो घुने बात करता है हमारे लुच — कॉंड्रिया तो कटा है हमारे और चिंग प्र उंहरे हमारे बॉडी में ब्लॉड हमारे इसमें टिशू में पारवेट ब्रेक करता है कार्बन डायोकसाइड गास प्लस एच्टू प्लस एटीप हमें एटीपी मिल गया करेंसी ऑफ सेल अब आप देख सकते हैं कि हमारे टिशू के अंदर क्या बड़ा है सियोटू गैस इवाल्व हो रहा है यहीं सियोटू हमारा जो ऑक्सिडेशन हुआ अब यह सीवटू के अंदर पार्शल प्रेशर ऑफ जो सीयोटू होगा वह करीब-करीब 55 mm of Hg है यानि टिशू के अंदर पार्शल प्रेशर ऑफ कार्बन डाउकसाइड 55 mm of Hg होता है हमारे क्योंकि हमारे ब्लड से यहां oxygen निकल गया है अब हमारे इस ब्लड में पार्शल प्रेशर ऑफ सीयोटू जो रहेगा जो की करीब-करीब होता है 50 mm of Hg तो हम देख सकते हैं स्टुडेंट कि टिशू के अंदर सीयोटू का लेवल ज्यादा है ब्लड वेसल में सीयोटू का ल आमो ग्लोबीन क्या बोलते हैं अब हमारा सीयोटू इससे बाइंड हो गया और यह हमारा सीयोटू जया सहीं बाइंड हो गया यह हमारा कहलाता है इस इस नोन आज जब हमारा co2 bind हो जाता है आर बीसी से तो इस इस नोन आज कर्बामीनो एमोग्लोबीन जो हमारे ब्लड से 23% co2 हमारे बॉडी से रिलीस करता है अब यह देख सकते हैं सर्कूलेट होके जाड़ा कर्बामीनोहेमोग्लोबीन इप सकते हैं कि हमारे आलवेलाई में आलवेलाई कें अंदर हमारा प्रेशर है वह कितना है अलवेलाई प्रेशर केंवार maje इंदर की है अप पलड ब्लड में हमारा 50ग हुआ हाईयर सोलोगी हैं यह क्या हो गया हमारा पार्शल सी- крепже हो गया इस तरह से हमारे मोर्डी से co2 बहार रिलीस होता है अब ये सियो टो रिलीस होता है हमारे बोडी से यह हमारे तीन foreign में होता नंबर वन थूब डिजर्ष प्लाज्म या डिजोल्म इन प्लाज्म तचिक्रम आन बादीसे सेवन परसेंट होता है दूसरा हमारा हमोग्लोबी से हेमोगलोबिन से जो कि कितना है स्टूरेंट 23 परसेंट है हम लोग देखनें क्या है 23 परसेंट है और तीसरा और लासली हमारे ब्लट से बाई कर्बोनेट आयन के रूप में यह सीो 3 मैनस्ट में रिलीज होता है कि इस ता से हमारे बॉडि से सियो 2 बहार रिलीज होता है यह हमारा पूरा पूरा प्रोसेंट इसमिरेशन और यह हम लोग रेस्पिरेशन मेकनिज्म बोलते हैं आपको व्यांति में या वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू